नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अपूर्फ पांडे है Final Cut Pro X टूटोरियल के आज के लेक्चर में हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से क्लिप को री टाइम किया जाता है आज के वीडियो को देखने और सुनने के बाद आपको समझ में आएगा कि क्लिप को Slow Motion का Effect या फिर Fast Motion का Effect किस तरीके से दिया जाता है अगर आपको अपनी क्लिप को कहीं पर Hold करना है या फिर आप अपनी क्लिप को Reverse करना चाहते है तो वो आप किस तरीके से करेंगे इसके अलावा अगर आप अपनी क्लिप में Variable Speed चाहते है तो वो किस तरीके से आप कर सकते है तो दोस्तो शुरू करते हैं यहाँ पर Preview स्क्रीन के नीचे आपको एक Option दिखाई दे रहा है Choose Clip Retiming Options का आप Drop Down Menu में Click करेंगे तो आप देखेंगे कि Different Options है आप अपनी क्लिप को Slow कर सकते हैं उसको Fast कर सकते हैं उसको वापे से Normal कर सकते हैं उसको Hold कर सकते हैं या फिर Custom Speed Assign कर सकते हैं क्लिप को Reverse कर सकते हैं या फिर क्लिप को Reset भी कर सकते हैं इसके अलावा और भी Different Options है लेकिन दोस्तों जो सबसे Important आपको यहाँ पे Option मिलता है वो यह है कि किस तरीके से आप अपने क्लिप में Slow Motion या फिर Fast Motion का Effect क्रिएट करेंगे तो देखते हैं यहाँ पे मेरे पास एक Footage है यह एक Drone Shot है इसको Play करते हैं आप देख सकते हैं यह जो मेरा Shot है इसकी Speed अभी Normal है अब अगर मैं इस क्लिप में Slow Motion का Effect क्रिएट करना चाहता हूँ तो वो मैं किस तरीके से करूँगा इसको Pause करते हैं सबसे पहले मैं क्लिप को Select करूँगा आप देख रहे हैं Yellow Highlighted Area है फिर मैं हापे Retiming Options में जाके अपने क्लिप को 50% से 25% से या 10% से Slow कर सकता हूँ तो अगर मैं इसको 25% से Slow करता हूँ तो यहाँ पर एक Yellow Highlighted Retime Editor का Option आ चुका है जहाँ पर यह बता रहा है कि आपकी क्लिप 25% से Slow हो चुकी है इसको Play करते हैं आप देख सकते हैं आपकी क्लिप आप काफी Slow Play हो रही है इसका मतलब Slow Motion का Effect Create हो चुका है ऐसे ही अगर मैं अपने क्लिप को Fast Motion का Effect देना चाहता हूँ तो वो मैं कैसे दूँगा इसको Pause करते हैं मेरी क्लिप Already Selected है मैं Retiming Option में जाके यहाँ पर से अपने क्लिप को 2 गुना, 4 गुना, 8 गुना या फिर 20 गुना तक तेज़ कर सकता हो तो अगर मैं इसको 4 गुना तेज़ करता हूँ इसको Zoom Out करते हैं थोड़ा आप देख सकते हैं यहाँ पर Blue Highlighted Retiming Editor में शो हो रहा है कि मेरी क्लिप 4 गुना Fast हो चुकी है इसको Play करके देखते हैं आप देख सकते हैं Fast Motion का Effect Create हो चुका है और जो काफी Smooth है अब अगर आप वापस से अपनी Speed को Normal लाना जाते हैं तो आप वापस से Retiming Option में जाएंगे और यहाँ पर Normal में क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं आपकी क्लिप वापस से Normal Speed में आज आ गई है दोस्तों यह सारे Option आपको यहाँ पर यह जो Retim Editor है यह जो Highlighted Area है यहाँ पर से भी मिलते हैं आप यहाँ पर Drop Down मेंडियो में क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से आप अपनी क्लिप को Slow कर सकते हैं उसको Fast कर सकते हैं उसको वापस से Normal कर सकते हैं और Custom Speed भी Assign कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अपनी Speed को Custom Assign कर सकता हूँ अगर मैं इसको 40% से Slow Motion करना चाहता हूँ अब देख रहे हैं यहाँ पर 40% से मेरी Eclipse Slow हो चुकी है अब अगर मैं इसको Fast करना चाहूँगा देख सकते हैं अब क्लिप Fast हो रही है दोस्तों यहाँ पर Custom Option में आपको Reverse Clip का भी Option मिलता है अगर आप अपनी वापस से क्लिप को Reset करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर से भी अपने क्लिप को Reset कर सकते हैं तो आपकी Speed वापस से Normal हो जाएगी यह सारे Option आपको यहाँ पर Retiming Option में भी मिलते हैं चाहे तो आप यहाँ पर से अपने क्लिप को Reverse कर सकते हैं और Speed को Reset भी कर सकते हैं और Custom का भी Option यहाँ पर एवलेबल होता है इसको थोड़ा Zoom In करते हैं अपनी टाइम लाइन को दोस्तों अब आपस एक बार अपनी क्लिप को Play करते हैं अब अगर मैं अपनी क्लिप को Reverse करना चाहता हूँ तो वो मैं किस तरीके से करूँगा या तो मैं यहाँ पर Retiming Editor में जाकर Custom से Reverse सेलेक कर सकता हूँ या फिर मैं Retiming Option में भी जाके यहाँ पर से भी अपनी क्लिप को Reverse कर सकता हूँ इसको Play करते हैं आप देख सकते हैं मेरी क्लिप अब Reverse में Play हो रही है आप यहाँ पर एक चीज़ नोटेस कर रहे होंगे कि मेरी क्लिप अटक रही है यह इसलिए हो रहा है क्योंकि मेरे Background में मेरी क्लिप रेंडर भी हो रही है यह जो आप यहाँ पर वाइड डॉट्स देख रहे होंगे यह क्या हो रहा है यह शो कर रहा है कि Background में रेंडरिंग चल रही है तो Final Cut Pro X में आप रेंडरिंग के साथ साथ अपनी एडिटिंग भी कर सकते हैं आप देख रहे हैं जिस तरीके से रेंडरिंग होती जा रही है उस तरह से बाइड डॉट्स कम होते जा रहे हैं इसको वापे से प्ले करते हैं आप देख रहे हैं अब काफी स्मूदली मेरा क्लिप प्ले हो रहा है यहाँ पर ड्रॉप्डण मेन्यू से आप चाहे तो अपने clip को reverse में भी slow कर सकते है उसको fast कर सकते है वापस से उसको normal कर सकते है या फिर आप custom reverse speed भी assign कर सकते है इसको वापस से reset करते है दोस्तो इसके अलावा आपको ये जो retiming editor है इसके अंदर एक ये black color का आपको handle दिख रहा होगा जिसको हम retim handle कहते है आप इसको भी drag करके अपने clip को fast या फिर इसको slow motion कर सकते है फिर से देखते हैं ये fast हो चुक है हमारा clip आपको कुछ नहीं करना आपको सिर्फ mouse को यहाँ पे click करके और mouse को फिर drag कर देना है right side में drag करेंगे तो slow motion का effect create हो जाएगा और lift में करेंगे तो fast motion का इसके अलावा आपको यहाँ पर एक option मिल रहा है blade speed का तो यह blade speed क्या है आप देख रहे हैं अभी मेरे clip में कुछ भी blade कहीं पर भी जो read time editor है यहाँ पर कहीं पर भी blade नहीं लगी है तो अगर मैं blade speed से यहाँ पर एक blade लगाता हूँ अब देख रहे हैं यहाँ पर भी मेरा एक blade लग चुका है और यहाँ पर एक read time handle आपको दिख रहा होगा अब अगर मैं अपने clip को यहाँ तक slow करना चाहता हूँ और blade के बाद मैं इसको fast करना चाहता हूँ तो मैं इसके लिए read time में यहाँ पर से read time handle में जाऊँगा और यहाँ पर से fast कर दूँगा तो यह जो orange highlighted area है यहाँ तक मेरी clip slow होगी और यह जो blue highlighted area है उसके आगे आते ही यह fast हो जाएगी देखते हैं अब eclipse slow है और यहाँ पर से मेरी clip fast हो चुकी है इसको वापे से reset करते हैं आप चाहे तो automatic speed assign कर सकते हैं आप देख रहे हैं automatic करने से slow हो चुका है 50% इसके अलावा इसको वापे से reset करते हैं इसके अलावा speed RAM का option है first option है to 0% यह क्या करेगा आपके clip को slow करेगा सबसे पहले 88% से फिर 63% से तो आप देख रहे होंगे variable speed changes हो रहे हैं आप चाहे तो यहाँ पर handle से इसको कम या जादा भी कर सकते हैं चाहे तो आप fast motion का effect दे सकते हैं या फिसको और slow motion कर सकते हैं तो इसने आपकी variable जगा पर आपको speed कम या जादा करने का option पो वाइट करता है इसी तरीके से इसको वापे से reset करते हैं इसके अलावा आप अपने clip को instant play कर सकते हैं यहाँ पर से अगर मैं instant play करता हूँ 50% से तो आप देख सकते हैं कि यह replay हो रहा है इसको वापे से undo करते हैं इसके अलावा आप अपने clip को rewind कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको एक option दिख रहा होगा video quality का अगर आप slow motion करते हैं अगर suppose मैं इसको 25% से slow करता हूँ और आप इसको play कर रहे हैं तो यह क्या हो रहा है यह काफ यह इतना smoothly play नहीं हो रहा है तो अगर आप चाहते हैं आप अपने slow motion को smoothly play करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर से video quality में जाके frame blending या optical flow को select कर दीजे तो जब आप optical flow को select करेंगे तो यहाँ पर एक option आपको लिखा आएगा analyzing for optical flow तो यह क्या कर रहा है यह आपकी clip को analyze कर रहा है आप यहाँ पर background task में देखेंगे तो आप देख सकते हैं transcoding and analysis चल रही है जैसी ही यह 100% होगा इसका मतलब आपका optical flow आपके clip में आ चुका है तो इससे क्या होगा जो आपकी clip है यह काफी smoothly play होगी slow motion में तो दोस्तो आज की lecture में सिर्फ इतना ही धन्यवाद आपकी धन्यवाद